सीतापुर पुलिस आपकी सुरक्षा में रात दिन मुस्तैद है। आप हँसी खुशी त्योहार मनाइए, आपसी भाईचारा कायम रखिए और कोविड गाइडलाइन का पालन करिए। इस संदेश के साथ जनपद की पुलिस ने सभी थाना क्षेत्रों में बारह वफात वाल्मीकि जयंती को शांतिपूर्ण मनाए जाने के लिए बैठक और फ्लैग मार्च कर आम जनों को सुरक्षा का एहसास कराया। इससे पहले पुलिस अधीक्षक आरपी सिंह ने अपर पुलिस अधीक्षकों डॉक्टर राजीव दीक्षित, एनपी सिंह एवं सभी सीओ नगर पीयूष कुमार सिंह, बिस्वा सीओ सुशील कुमार सिंह, सीओ सदर Abhishek Pratap Ajay, CO Misrikh MP Singh, CO Mahmudabad Ravishankar Prasad, CO Sidhauli Dinesh Yadav के साथ बैठक कर त्योहारों को सकुशल संपन्न कराने की रणनीति बनाई। फिर जनपद की 55 लाख की आबादी को सुरक्षा का एहसास दिलाने के लिए थानों की पुलिस ने इलाकों के संभ्रांत जनों के साथ बैठक कर फ्लैग मार्च निकाला और संवेदनशील इलाकों में गश्त कर यह संदेश दिया कि गड़बड़ी हुई तो अराजक तत्वों की खैर नहीं। इसी क्रम में पिसावा क्षेत्र के कुतुब नगर चौकी प्रभारी अरविंद कुमार कटियार ने मय फोर्स के वजीर नगर, कुतुब नगर, निरहन गांव में आगामी बारह वफात आदि त्योहारों पर शांति व्यवस्था बनाए रखने हेतु फ्लैग मार्च किया। वहीं इमलिया सुल्तानपुर में थाना प्रभारी विनय कुमार सिंह, दीनानाथ यादव चौकी प्रभारी मनोज कुमार, आरक्षी जयवीर, अंकित कुमार, वैशाली, अर्चना आदि ने बीबीपुर मां शारदा नगर गांव घूमकर फ्लैग मार्च किया। हरगांव थाना क्षेत्र के अंतर्गत हरगांव पुलिस ने थाना प्रभारी निरीक्षक विनोद कुमार मिश्र, उप निरीक्षक सुरेंद्र बहादुर के साथ फ्लैग मार्च करके कानून व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने का कार्य किया। खैराबाद थाना क्षेत्र के इंस्पेक्टर धर्म प्रकाश शुक्ला के नेतृत्व में त्योहारों के मद्देनजर कस्बा खैराबाद में फ्लैग मार्च कर लोगों से शांति और भाईचारा बनाने की अपील की। फ्लैग मार्च में रिसराज पांडे, अमरेंद्र द्विवेदी, जुनैद खान, शरद यादव, महेश कुमार इस्लाम, राम प्रवेश आदि पुलिसकर्मी मौजूद रहे। लहरपुर में त्योहारों में शांति बनाए रखने के लिए उप जिलाधिकारी रामदरस राम के नेतृत्व में कोतवाली प्रभारी ओपी राय, उप निरीक्षक नरेंद्र सिंह, कस्बा चौकी इंचार्ज दिलीप कुमार सिंह, जटाशंकर यादव सहित भारी पुलिस बल ने फ्लैग मार्च कर शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की। अटरिया थाना प्रभारी ब्रजेश कुमार राय ने पुलिस बल के साथ अटरिया कस्बा, station road, Nilgaon road, Dharawa road, Sarafa बाजार सहित अन्य संवेदनशील जगहों पर फ्लैग मार्च कर लोगों को शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए जागरूक किया।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.